चना बाजार में सप्ताह के दौरान अच्छी खासी कमजोरी देखने को मिली है। दरअसल सस्ता ओटीआर चना स्टॉक की बिकवाली बढ़ने से बाजार पर दबाव देखने को मिल रहा है। जानकारों का कहना है कि नाफेड का यह ओटीआर वाला चना फरवरी तक चलेगा और यह स्टॉक समाप्त होने के बाद ही चने में धीरे धीरे मजबूती बनेगी। वैसे देखा जाए तो भारत ब्रांड चना दाल सस्ते में बिकने से भी बाजार का माहौल खराब है। बफर स्टॉक 10 लाख टन को छोड़कर अब नाफेड के हाथ में काफी सीमित स्टॉक है। अब ऐसे में नाफेड या तो बचा हुआ स्टॉक टेंडर में पास करे या फिर चना दाल में दे दे। वही चने की बुआई पूरी हो चुकी है और उत्पादन कमजोर रहने की आशंका है। कर्नाटका में 35 से 40 परसेंट, गुजरात में 25 से 30 परसेंट, महाराष्ट्र में 15 से 20 परसेंट और एमपी राजस्थान में 10 से 15 परसेंट कमजोर फसल रहने का अनुमान है। प्राइवेट में देखा जाए तो आज की तारीख में पाँच से सात लाख टन से अधिक चना स्टॉक में नहीं ए। साथ ही नया चना सीजन शुरू होते एक अप्रैल 2024 प्राइवेट स्टॉक काफी कम होने के साथ नाफेड का बफर के अतिरिक्त स्टॉक भी समाप्त होने की आशंका है। ऐसे में बाजार जानकारों का मानना है चने का फंडामेंटल धीरे धीरे मजबूती की तरफ बढ़ रहा और गिरावट पर खरीदी करना बेहतर हो सकता है। मध्य प्रदेश काबुली चना फसल, जैसे कि सभी को पता है, बिजाई से कटाई तक का काबुली चना 110 दिन का समय लेता है। ऐसे में 1 अक्टूबर के आसपास बिजाई की फसलें 20 जनवरी तक आ जानी चाहिए, परंतु बारिश और तेज ठंड होने के कारण फसल 10 से 15 दिन देरी से आएगी। 1 फरवरी से मध्य प्रदेश की मंडियों में छूट-पुट आवक शुरू हो जाएगी। मध्य प्रदेश में पिछले वर्ष के दो लाख तीस हजार लाख टन काबुली चने के उत्पादन के मुकाबले इस वर्ष तीन लाख पचास हजार टन का उत्पादन होने का अनुमान है। अन्य राज्यों महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र, तमिलनाडु में भी लगभग एक लाख टन के आसपास उत्पादन रहने का अंदेशा है। 2023 में काबुली फसल कमजोर और ऊंचा भाव रहने से आयात में एक लाख टन रहने की उम्मीद, जो 2022 में मात्र दो हज़ार पाँच सौ तिरासी टन ही था। 2023 में भारत ने सबसे अधिक साठ हजार प्लस टन काबुली सूडान से आयात किया गया था। काबुली की घरेलू खपत लगभग 2.5 लाख टन और निर्यात 1.25 से 1.50 लाख टन के आसपास रहता है, यानी कि कुल खपत लगभग 4 लाख टन रहने का अनुमान है। 2024 के लिए काबुली का सप्लाई मांग की पूर्ति के अनुसार पर्याप्त नजर आ रहा और भविष्य की तेजी मंदी निर्यात पर निर्भर करेगी। भारत का निर्यात में मेक्सिको सबसे बड़ा प्रतिस्पर्धी देश है और अब उसकी फसल पर काफी कुछ निर्भर करेगा। Bureau report, Market Times TV.